हेलो फ्रेंड्स, भारत में फिर दोबारा से कोरोना वायरस के बढ़ते हुए केसेस पाए जा रहे हैं। इसको लेकर कई सारे लोगों का कहना है कि क्या भारत में फिर दोबारा से कोरोना वायरस की चौथी लहर आ रही है या फिर नहीं। तो फ्रेंड्स, आपको बता दें कि भारत सरकार की तरफ से इसके ऊपर जवाब आया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं जहाँ पर साफ साफ बताया गया है ये एक्स आई सी एम आर के साइंटिस्ट हैं और इन्होंने ये बोला है कि ये बिल्कुल भी नहीं है कि भारत में कोरोना वायरस की चौथी लहर आ रही है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर जो भी नए मामले देखे जा रहे हैं, जहाँ भी कोरोना वायरस के केसेस इस समय बढ़ते हुए पाए जा रहे हैं, उसका यहाँ पर वेरिएंट से कोई भी लेना देना नहीं है। यहाँ पर आपको बता दें कि भारत में अभी तक कोई भी नया कोरोना वायरस का वेरिएंट नहीं पाया गया है। जी हाँ दोस्तों, इसको लेकर कई राज्य सरकारों की तरफ से रिपोर्ट सामने आई थी, जहाँ पर महाराष्ट्र से ये खबर सामने आई थी कि वहाँ पर नया कोरोना वायरस का वेरिएंट पाया गया है, लेकिन उसको लेकर केंद्र सरकार की तरफ से साफ-साफ अपडेट आया था कि अभी तक नया कोरोना वायरस का वेरिएंट कहीं पर भी रिपोर्ट नहीं किया गया है। सो फ्रेंड्स, अभी फ़िलहाल में जो भी केसेस बढ़ रहे हैं वो शॉर्ट टर्म केसेस हैं, यानी कि लॉन्ग टर्म में ये केसेस नहीं रहने वाले हैं। भारत सरकार का कहना है कि जो लोग भी इस समय फ़्लाइट से ट्रैवल कर रहे हैं, बसों में ट्रैवल कर रहे हैं, ट्रेन में ट्रैवल कर रहे हैं, कम से कम उन लोगों को मास्क लगाना ज़रूरी है। बाकी आप बिना मास्क के कहीं पर भी जा सकते हैं। इस समय भारत के लगभग सभी राज्यों में मास्क के नियम को हटा दिया गया है, लोग आसानी से ट्रैवल कर रहे हैं। यदि आप भारत के एक राज्य से दूसरे राज्य में ट्रैवल करते हैं तो अब आप बिना कोरोना वायरस टेस्ट के या फिर बिना वैक्सीन सर्टिफिकेट के आसानी से ट्रैवल कर सकते हैं।